हेलो एवरीवन, आज के चार्ट में हम पढ़ेंगे ये रेखा जी का है, जो कार्तिक चंद्रा जी ने हमें ये दिया है। इन्होंने सारे वीडियोस पे ही कमेंट किए थे, इसलिए इनका थोड़ा कर दे रहे हैं पहले, फिर फिर सीरीज़ से आगे बढ़ेंगे। तो इस चार्ट के बारे में हम लोग को देखना है, ये अपने चार्ट को दिखाना चाह रहे थे। देखिए, सबसे पहले हम एक चीज़ बता दें जिससे कि आप लोगों को ये सारी चीज़ें समझ में आने लगे, फिर से एक बार कंफर्म करवाते रहे हम। पहले पिछले हमारे वीडियोस में भी बताया गया था, इसमें हम फिर से बता दे रहे हैं। देखिए, ये हम लोग का फर्स्ट हाउस है, ये सेकेंड हाउस है, ये थर्ड हाउस है, ये फोर्थ हाउस है। हम लोग ऐसे ही चलते हैं, ठीक है। First, second, third, fourth, fifth, sixth ऐसे जाता है, ठीक है। यही हम लोग के पैटर्न है चलने का। देखिए, नंबर भी ऐसे ही बढ़ रहे हैं ना, एक दो तीन चार, इसी दिशा में बढ़ बढ़ते हैं सारे, ठीक है। चलने का तरीका यही है। तो आपके फर्स्ट हाउस में कौन सा नंबर लिखा है, इसको बोला जाता है कि आपके पहले घर में कौन सी राशि है, ठीक है। बारह राशि होती है, इसलिए बारह नंबर तक ही लिखे जाते हैं। कई बार यहाँ पे कुछ सॉफ्टवेयर क्या करते हैं, नंबर की जगह पे सीधे राशि भी लिख सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, ठीक है। बस आप देखेंगे कौन सी राशि है। बारह नंबर लिखा है तो मीन राशि है, तो इनका लगन में कौन सा हो गया, मीन राशि, तो इसको क्या बोलेंगे, मीन लगन कुंडली, इसको बोलेंगे। अब यहाँ पे अगर हम बोले कि मिथुन बैठा है तो क्या बोलेंगे, चतुर्थ भाव में, क्योंकि ये देखिए एक दो तीन और ये चौथा घर है, तो उसको बोलेंगे चतुर्थ भाव, फोर्थ भाव, ठीक, ठीक है, पी एच ए वी भाव। तो ये हो गया आपका फोर्थ, चतुर्थ भाव। चतुर्थ भाव में कौन सी राशि है, तीन नंबर यानी मिथुन, तो इसको बोलेंगे चतुर्थ भाव में मिथुन राशि है, ठीक है। चतुर्थ भाव में मिथुन राशि है और चतुर्थ भाव में मिथुन राशि में सूर्य और बुध है, ठीक है। ये हो जाता है बोलने का तरीका, चतुर्थ भाव में मिथुन राशि में सूर्य और बुध है, ठीक है, ऐसे बोलते हैं। ये हो गया। अब देखिए, मेरे सारे आप वीडियोस में देखे होंगे, अगर इसको आप एक मान लो, दो मानो, तीन मानो, चार मानो, एक स्टैंडर्ड चार्ट बना लेते हैं जिसमें पहले भाव में या पहले हाउस में पहली राशि ही हो, ठीक है। अगर ऐसे हम लोग बना देते हैं, ठीक है, ये अगर हम बना ले रहे हैं, ठीक है, तो जब चौथे नंबर पे गुरु आएंगे, देखिए हमने एक बना रखा है, आप चेक करिए, आपको मिल जाएगा। आप मेरे सारे वीडियोस में साइड में ये दिखते हैं आपको, फ़ोटोज़ लगे रहते हैं फ़ोटोज़ के फॉर्म में, ठीक है। यहाँ गुरु हो, यहाँ मंगल हो, ठीक है, अब यहाँ पे चंद्रमा हो, ठीक है, ऐसे हमने अलग-अलग ग्रहों के नाम लिखे हुए हैं, ठीक है।
अब इसका क्या बता रहा है कि जब जब चौथे नंबर पे गुरु होंगे, चौथे नंबर पे, इसका मतलब ये यहाँ पे उच्च के होंगे। तो किसी के भी चार्ट में गुरु अगर चौथे नंबर पे लिखे तो उच्च के हुए। सेम ऐसे ही मंगल अगर दस नंबर पे लिखे हैं तो मंगल दस नंबर पे चार्ट में कहीं भी लिखे हों वो उच्च के होंगे, ठीक है, यानी उनका बहुत ही अच्छा प्रभाव पड़ेगा कुंडली पे। ऐसे ही चंद्रमा अगर दो पे लिखा है तो उच्च के होंगे ही होंगे, ठीक है, और ये बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा। छः नंबर में बुध, ऐसे सारे लोग ऐसे ही ध्यान दे दें कि बस जो इस नंबर पे लिखा है, जिस राशि में है, वही उनका प्रभाव बता देता है, ठीक है। इसके जस्ट विपरीत अगर चार नंबर में गुरु ना लिख के दस नंबर में गुरु लिखा है, यानी गुरु नीच के हो गए, ठीक सामने वाली राशि में वो नीच के हो जाते हैं, ठीक है। अब जैसे मान लो एक नंबर में सूर्य लिखा होगा तो सूर्य सूर्य लिखा है तो ये सूर्य जो है यहाँ उच्च के हैं, लेकिन अगर सूर्य सात नंबर में लिखा है तो सूर्य नीच के हो जाएंगे, ठीक है। सेम यहाँ शनि लिखा है तो शनि नीच के हो जाएंगे एक नंबर में और सात नंबर में उच्च के हो जाएंगे। ये हमेशा ध्यान दीजिएगा, ये सब ऊंच और नीच होता है क्योंकि 180 डिग्री में होते हैं। ये आपका हो गया 30 डिग्री, ठीक है। अब ऐसे ही जोड़ते चलिए, तीस तीस साठ तीस नब्बे, ठीक है, तीस तीस साठ सत्तर अस्सी नब्बे ऐसे जाता है, ठीक है। हम लोग स्टार्ट करते हैं जो ऐसे ऐसे ही आपकी देखिए ये ये जो रेखा है इनको हम बताते चल रहे हैं आपको, ठीक है। ये घर ठीक सेवेंथ हाउस होती है इसका, ठीक है, यानी 180 डिग्री पे होते हैं। 180 डिग्री का मैंने कहने का मतलब ये हो गया कोई planet यहाँ से चल रहा, ठीक है, तो यहाँ से जैसे ही निकलेगा इस घर से, अगर इधर जा रहा मान लीजिए, चलिए उल्टा में एक बार इधर से ही समझा दे रहा है, जाते planet ऐसे ही है क्योंकि दो दो घंटे में राशि बदलती है, इस दिशा में बदलेगी तभी तो हम लोग के ये ऐसे दिख रहे हैं आपको, ठीक है, ठीक है। तो मान लीजिए कोई planet है यहाँ से जैसे यहाँ गया तो यहाँ से उसका एक डिग्री चालू हो जाएगा, यहाँ से चालू होगा, ठीक है। तो जैसे ही कोई planet है इसको जैसे ही पार करेगा तो एक डिग्री से तीस तीस साठ तीस नब्बे ऐसे जाएगा, फिर तीस तीस साठ तीस नब्बे, ठीक है। यानी ये जैसे इसमें नब्बे बोले यानी कि ये पूरा हमने काउंट किया, ठीक है। तो यहाँ से लेके चालू किया, इस घर के बारे में बता रहे हैं हम, इस घर के बारे में यहाँ से जैसे चला नब्बे डिग्री जैसे किया इस वाले घर में आए हुए हैं, ठीक है, वन एट्टी डिग्री जैसे यहाँ आए वन एट्टी डिग्री पूरा कर लिया, यहाँ से चला ये नब्बे, फिर इधर से चला नब्बे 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 एक सौ अस्सी। तो इसके ठीक सामने कौन होता है, एक सौ अस्सी डिग्री पे सामने आ जाते हैं। जो ग्रह यहाँ है, ठीक है, वो ठीक अपने एक सौ अस्सी डिग्री पे नीच के होते हैं, जो ठीक ठीक सामने हमेशा वो लोग नीच के होते हैं। अब जैसे देखिए यहाँ क्या लिखा है, चंद्रमा सात नंबर पे, हमने बोला चंद्रमा दो नंबर के ऊंच के होते हैं, तो यहाँ ये ऊंच के नहीं है, ठीक है, आठ नंबर में नीच के हो जाएंगे क्योंकि देखिए दो नंबर यहाँ तो यहाँ आठ नंबर आता है, ठीक है, काल पुरुष कुंडली बोलते हैं उसको, ठीक है, जिसमें एक यहाँ दो यहाँ तीन ऐसे रखते हैं ना, उसको काल पुरुष कुंडली बोलते हैं।
काल पुरुष कुंडली में हमने देखिए हमारे पीछे के वीडियोस में हमने लगा रखा है, जिससे कि आप देख के समझ जाएंगे और याद भी रखने में आसानी होती है। एक बार आपको चार्ट याद हो गया, भाई गुरु हमने यहाँ देखा था, तो काउंट करके याद कर लोगे, अच्छा चौथे नगर में, चौथे नंबर में गुरु उच्च के होते हैं, फिर तो याद करने की ज़रूरत भी नहीं कि नीच किस पे होते हैं। फिर इस पे से आप अब देख लोगे इसके जस्ट सामने वाला जो जगह है यहाँ नीच के हो जाएंगे, ठीक है। ऐसे ऊंच और नीच कंफर्म हो जाता है, ठीक है। चलिए अब हम आपको थोड़ा सा इस चार्ट को एक्सप्लेन कर देते हैं। ये पहला नंबर का घर है जहाँ से हम आपके बारे में जानते हैं। पहले नंबर घर का कैरेक्टर होता है। अब पहले नंबर घर में किसका कैसा प्रभाव पड़ रहा है उससे आपके पूरी आप पे ही प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। सेकंड नंबर पे आपकी वाणी पे प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। ऐसे चलते हैं। तो पहले वाले घर में बारह नंबर लिखा है। बारह नंबर का प्रभाव ये होता है कि आप धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं। सबसे पहली चीज़ ये आपको दे देगा धार्मिक प्रवृत्ति, ठीक है। उसके बाद चेक करते हैं हम लोग क्या किसी की दृष्टि है, तो केतु की दृष्टि काउंट करेंगे तो हमने बताया ये रेखा जो होता है 180 डिग्री का होता है, तो इस घर से लेके इस घर तक कितना होगा 180 डिग्री, जिसको हम लोग सेवेंथ हाउस बोलते हैं, ठीक है। देखिए केतु के ठीक सामने राहु है ना, ये हमेशा 180 डिग्री पे होते हैं एक दूसरे के। अब ये क्यों होते हैं ये भी हमने पीछे एक्सप्लेन किया है, फिर भी हम एक बार और एक्सप्लेन कर दे रहे हैं कि मान लीजिए ये सूर्य है, ठीक है, ये बाकी सारे planet है, ठीक है, ये मान लीजिए हम लोग का अर्थ है पृथ्वी, और क्योंकि ये ब्रह्मांड का प्लेट बोलते हैं इसको, ठीक है, ब्रह्मांड के सारे ऐसे planet ऐसे ही हैं एक दूसरे के सामने, तभी वो एक दूसरे को ओवरलैप करते हैं और कभी किसी का लोप हो जाता है, कभी किसी का लोप हो जाता है। तो हम लोग कहते हैं आज इसका आ, आ, मतलब चंद्र का ग्रहण हो गया तो आज इसका ग्रहण हो गया। ग्रहण कर लेने का मतलब एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होते हैं, इस लाइट सोर्स के सामने आ जाते हैं, ठीक है। अब ये जब पृथ्वी यहाँ है, ये सारी चीज़ें ऐसे हैं, ये सारे planet व्लेनेट है, ठीक है, तो चंद्रमा जो होती है, जो इनका अपना हम लोग का चंद्रमा है, जो इनको गोल गोल घूम रही है, वो किसी दो जगह पे काटेगी इस प्लेट को, जो दो जगह पे काटती है उसी को कहते हैं राहु और केतु। ये हमेशा क्योंकि एक प्लेट को काटे तो आमने सामने ही होंगे, ठीक है। तो ये जो आमने सामने का जगह है इसी को राहु और केतु कहते हैं, इसीलिए हमेशा एक दूसरे के सामने होते हैं राहु केतु, ठीक है, हमेशा, ये बदल नहीं सकता, हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है लग्न कुंडली में, ठीक है। तो अब हम ये बता रहे थे कि पहले घर में किसकी किसकी दृष्टि है, तो यहाँ से आ गया सातवां दृष्टि, फिर आठवां, फिर नौवां, केतु की दृष्टि आ गई इस पर, ठीक है। इसके अलावा देखना है हम लोगों को क्या किसी और की दृष्टि है इस पर, तो बेसिकली फॉलो देखना चाहिए किसको किसको कि हम लोग का कितना गुरु हो गए, राहु केतु हो गए, शनि शनि हो गए, मंगल हो गए, इन लोगों की दृष्टियाँ ज़्यादा होती हैं, बाकी सबकी सेवन ही होती है। मतलब अगर चंद्रमा यहाँ है तो इसकी दृष्टि बस यहीं पड़ेगी, ठीक है, शुक्र है तो इसकी दृष्टि बस यहीं पड़ेगी, ये इनकी बस सेवन सेवन दृष्टि होती है, सूर्य और बुध की दृष्टि बस यही रहेगी, ठीक है, बाकी कोई नहीं। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं केतु की नौवीं दृष्टि पड़ रही है, ठीक है। शनि की दृष्टि जो होती है एक यहाँ आएगी सातवीं, फिर आठवीं, फिर नौवीं, फिर दसवीं, यहाँ आएगी, उस पर नहीं आ रही, लगन पे नहीं आ रही, तो सिर्फ आपका केतु का आ रहा है, किसी और की दृष्टि नहीं है। ओके, अगर इस केस में आगे बढ़ें तो देखें केतु की दृष्टि होने से क्या होता है, आप बहुत धार्मिक हो जाओगे, ठीक है, धार्मिक हो जाएंगे, अच्छा पूजा पाठ सब बढ़िया, लेकिन केतु आपको एक ओवर थिंकिंग का प्रॉब्लम देगा, आप बहुत ज़्यादा सोचोगे, ठीक है, बहुत ओवर थिंकिंग करोगे, ठीक है, ये केतु की वजह से होता है। <clears throat> चलिए, लेकिन ऐसे लोग समझदार होते हैं, मतलब आ, कोई चीज़ पढ़ाने से क्लास में लोगों से जल्दी समझते हैं ये लोग, ठीक है, इनका समझ अच्छा होता है, ये डीप में जाने के कारक होते हैं, ठीक है, हर चीज़ डीप में जाके सुनते समझते हैं, इनको यही पसंद है, ठीक है। चलिए, अब उसके बाद हम लोग दूसरे घर को जब देखेंगे, यहाँ मंगल है, ठीक है, एक नंबर यानी मंगल की खुद की राशि है। देखिए कोई ग्रह उच्च का है, ठीक है, उच्च का है तो वहाँ वो बेहतरीन रिजल्ट देंगे ही देंगे, ठीक है। कोई ग्रह स्वराशि है तो उसको ख़राब नहीं करेंगे, ठीक है। कोई ग्रह नीच का है, ठीक है, नीच का, तो यहाँ ख़राब रिजल्ट देंगे ही देंगे, ठीक है। बाकी अपने शत्रु राशि में थोड़ा ख़राब रिजल्ट, अपने मित्र राशि में थोड़ा मतलब बेटर रिजल्ट, ऐसे चलते हैं। लेकिन बेसिकली जो चीज़ें जबर बिल्कुल करंट, बिल्कुल हार्ड फास्ट रूल है, उसको फॉलो ही करना है, वो ऊंच और नीच है, ठीक है, वो करना ही करना है। अब यहाँ हम देख रहे हैं कि अपने सेकेंड हाउस में, जिसको हम लोग कहते हैं पैसे का घर, आपके बातचीत करने का घर, परिवार का घर, इसी को कहते हैं सेकेंड हाउस को, ठीक है। इस हाउस, हाउस पे किसका प्रभाव पड़ रहा है, तो मंगल का। और किसी का पड़ रहा है क्या? नहीं पड़ रहा। कोई देख रहा है क्या? चंद्रमा देख रहा है, और कोई नहीं देख रहा। तो इस घर पे किसका किसका प्रभाव पड़ रहा है? एक नंबर का, मंगल का और चंद्रमा का। एक नंबर भी मंगल ही होते हैं, एक नंबर भी मंगल होते हैं। तो ऐसे लोग जोशीला बात करने वाले, तेज़ तर्रार बात करने वाले होते हैं, ठीक है। मंगल की वजह से इनके बातों में आपको गुस्सा दिख जाएगा। चंद्रमा तो प्यार से बात करने के लिए जाने जाते हैं, धीमी आवाज़ से बात करने वाले जाने जाते हैं, बहुत चिल्ला के बात करने वाले नहीं होते ये लोग। बट ओवरऑल आपको मंगल का पूरा इफेक्ट दिखेगा कि ये यहीं बैठे हुए हैं, ठीक है। तो आपको थोड़ा बातचीत करने में प्यार का ज़रूरत है, प्यार से बात करने की आपको ज़रूरत है, ठीक है, बहुत ज़रूरत है, ठीक है। अब बात करें इस जगह की, थर्ड हाउस को, तो यहाँ देखेंगे शुक्र भी अपने ही घर में बैठा है, ठीक है। देखिए शुक्र अपने घर में बैठा है, मंगल अपने घर में बैठा है, बुध अपने घर में बैठा है, बैठा है ना।
शनि को ये घर नहीं पसंद आता है, पांचवा नंबर, क्योंकि सूर्य का घर है, इनके पिता का घर है, यहाँ इनको डांट पड़ती है, ठीक है। तो ये अभी आपका चार्ट में दो बहुत अच्छे अच्छे तीन हो गए, और इसके अलावा विदेश भाव में जाके बैठा है, बाहर ले जाएगा, आपके जन्म स्थान से आप दूर रहेंगे, ठीक है। शनि का यहाँ होना आपको कोर्ट कचहरी करवाएंगे, ठीक है, कोर्ट कचहरी या थोड़ा शत्रु है ये बना रहेगा यहाँ से, ठीक है, क्योंकि ये जगह ही है कोर्ट कचहरी का, ठीक है। राहु की पांचवी दृष्टि आ रही है यहाँ पे, ठीक है। अब इस घर को हम एक्सप्लेन करते हैं। इस घर पे दो नंबर यानी शुक्र लिखा है और शुक्र खुद बैठे हुए हैं, ठीक है, प्लस राहु की दृष्टि भी है, ठीक है, और किसी की दृष्टि नहीं पड़ रही, दो दो चार एक पाँच नहीं पड़ रही। तो देखिए राहु का यहाँ देखना ब्रेव बनाता है लोगों को, ठीक है। ये जिसकी भी कुंडली हो, किसी की भी कुंडली हो, अगर राहु यहाँ है इस जगह पे तीसरे घर में, तो आदमी ब्रेव होता है, ठीक है, बहादुर होता है। अभी ये शुक्र यहाँ पे खुद है और प्लस इनको राहु की दृष्टि भी मिल रही है, चलिए अच्छी बात है, ये ब्रेव होंगे, ये बंदा भी ब्रेव होंगे, ठीक है। इनके सिबलिंग्स जो होंगे, जो उनसे इनकी बहुत नहीं बनेगी, जो भी इनके सिबलिंग्स होंगे उनसे इनकी बहुत नहीं बनेगी, क्योंकि राहु ऐसे नहीं होते जो कि कारक हों इन सब चीज़ों के, ठीक है। अब इसके अलावा ये घर जहाँ पे राहु खुद है, ये सोशल पकड़ को भी बताता है। पॉलिटिकल ये लोग जो होते हैं ना कि लीड करते हैं सोसाइटी को, जो जो, जो सोसाइटी वाले घर में जब राहु होते हैं तो, ठीक है, ओके। तो इस घर के बारे में हमने बताया, शुक्र बैठे हैं और राहु की दृष्टि है, इस वजह से क्या बताया हमने कि क्या प्रॉब्लम होगी इनको, इनके सगे भाई बहनों से भी उतनी नहीं बनेगी। दूसरा ये ब्रेव होंगे, बहादुर होंगे, ठीक है, ये चीज़ हो गई आपकी। इस घर की बात करें, स्वगृही बुध के साथ सूर्य है, बढ़िया बात है, बहुत अच्छी बात है। चतुर्थ भाव है ये, यहाँ से हम लोग सुख सुविधा, मम्मी, प्रॉपर्टी, ये सब देखते हैं, यहीं से देखा जाता है। इसका कनेक्शन इससे नहीं बनना चाहिए, इसका कनेक्शन इससे नहीं बनना चाहिए, नहीं तो लोग सेक्स ओरिएंटेड हो जाते हैं, ठीक है। चलिए ये तो बढ़िया है आपका, बढ़िया बन रहा है। फोर्थ हाउस है जिसमें सूर्य और बुध है, प्रॉपर्टी के लिए भी ठीक है, ये कारक कारक ग्रह होते हैं, अपने लिए आप घर ज़मीन ये ले लोगे, ठीक है, अच्छी चीज़। सुख के लिए बात करें या मम्मी के लिए बात करें तो सूर्य थोड़ा सा अच्छा इफेक्ट नहीं डालते हैं जिस जगह पर रहते हैं, तो मम्मी को तबीयत को लेके आप सचेत रहेंगे, ठीक है, मम्मी की तबीयत को लेके आप सचेत रहेंगे। बुध स्वगृही है तो ये थोड़ा जो भी निगेटिव पार्ट होता है घर का उसको थोड़ा सा बचा के रखते हैं, ठीक है। इस वजह से सूर्य का जो पार्ट है उसको भी कंट्रोल करेंगे। बुध आदित्य योग बोलते हैं इसको, तो ये प्रॉपर्टी के लिए ठीक है, आपको बता दिया हमने। सुख ही आपका ध्याय है, ध्याय होता है। सूर्य जहाँ होता है वो आत्मा होती है, चंद्रमा जहाँ होता है वो उसका मन होता है, ठीक है। तो ये आपका आत्मा ध्याय अंधे, और आप बहुत अपने हेल्थ ओरिएंटेड रहोगे, मतलब आपको हमेशा इस चीज़ का रहेगा कि तबीयत कैसी चल रही है, तबीयत ठीक नहीं चल रही, ये खाए तो नहीं सही रहेगा, वो खाए तो सही नहीं रहेगा, ये चंद्रमा की वजह से है, ठीक है। हेल्थ ओरिएंटेड पर्सन, ठीक है, ये हो गया इनका। उसके बाद इस घर की बात करें, क्या यहाँ पे हमने ये नहीं चेक किया कि किसी की दृष्टि आ रही है कि नहीं, तो गुरु की आ रही है, ठीक है, गुरु की दृष्टि आ रही है। इसके अलावा किसी की आ रही है? नहीं आ रही, ठीक है। चौथे घर में गुरु की दृष्टि अच्छी मानी गई है, यानी आपकी जो मम्मी होंगी वो भी धार्मिक हो जाएंगी गुरु की वजह से, ठीक है। और बाकी सब तो बहुत अच्छा है, चार्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत बढ़िया दिखा रही है। इसके अलावा पांचवें घर की बात करें तो पांचवें घर में चौथा नंबर की राशि है जिसे हम लोग कर्क कहते हैं, और केतु बैठा हुआ है। केतु बैठने के कारण प्यार में एक प्रॉब्लम, एक खतरनाक वाला ब्रेकअप जिसको कहते हैं, ये मिलता है इस जगह पे, ठीक है। अगर केतु बैठ जाए तो और साथ मतलब सैड कर देगा, ये इतना हार्ड वाला ब्रेकअप देते हैं, ठीक है। उसके अलावा पहले बच्चे को प्रॉब्लम देते हैं, ठीक है, लेकिन इसके साथ क्या देते हैं, ज्ञान प्रिय बना देते हैं इनको, इन लोगों को। ये जैसे कि पूजा पाठ की किताब पढ़ लेना, ज्योतिष की किताब पढ़ना, काले जादू की किताब पढ़ना, इनको नॉलेज की खोज हो जाती है। नॉलेज लगता है इनको कि समय ना बर्बाद करके हम कुछ पढ़ाई कर लें, कुछ पढ़ लें, कुछ खोज लें, कुछ जान लें, जान लें, स्पेशली जानने की बात करते हैं, ठीक है, क्योंकि माध्यम कुछ भी हो सकता है, लोग आजकल मोबाइल में भी पढ़ ले रहे हैं, ठीक है, तो माध्यम कुछ भी हो सकता है, इनको, इनको ये ओरिएंटेड बना देते हैं नॉलेज के, ठीक है, ये इनका है। इसके अलावा इस घर की बात करें, ये आपके बीमारी का घर कहलाता है, ठीक है, जहाँ सूर्य, सूर्य की राशि है और शनि है। ब्लड से रिलेटेड प्रॉब्लम जो होती है शनि की कहलाती है, जैसे लो ब्लड प्रेशर हुआ, ठीक है, और खून में बदबू आने, ऐसा ही छोटी मोटी चीज़ें ये हो गई, क्योंकि ये छोटे मोटे प्रॉब्लम है, ये बड़ी प्रॉब्लम है। अब यहाँ गुरु की दृष्टि होने की वजह से इनको गैस की दिक्कत होगी, ठीक है, गैस की दिक्कत होगी। शनि की वजह से जो दिक्कत है वो आपको हमने बता दिया, ये एक, ये एक प्रॉब्लम है इस घर की। प्लस शनि के होने की वजह से, क्योंकि ये जगह ये भी देखी जाती है कि आपको कोर्ट कचहरी जाना आना पड़ेगा नहीं, कोर्ट कचहरी वाला काम जो होता है, तो शनि क्योंकि लॉ के देवता है, ठीक है, और यहीं बैठे हैं, तो ये करवा देंगे कोई ना कोई कोर्ट कचहरी, ठीक है, कभी ना कभी आपसे करवा देंगे। नॉर्मली ये जब भी एक्टिव होते हैं तीस पैंतीस बत्तीस के बाद ही एक्टिव होते हैं, ठीक है। उसके अलावा गुरु की दृष्टि भी है, अब एक चीज़ और इस जगह से बताते हैं हम लोग जॉब के बारे में, इसी जगह से देखी जाती है। तो हम लोग देखते हैं कि लगन से किसका ज़्यादा बन रहा है, ठीक है, ये हम लोग देखेंगे। और आपकी कुंडली में सबसे स्ट्रॉन्ग planet कौन है ये देखेंगे, ठीक है। तो देखिए ये एक दिखा रहा है पाँच नंबर सूर्य, सूर्य की राशि। ये लोग सूर्य जो होते हैं कि जे हम लोग जब किसी गवर्नमेंट जॉब को चेक करते हैं कि गवर्नमेंट जॉब मिलेगा कि नहीं, तो उनके में सूर्य और गुरु ही देखते हैं। लेकिन यहाँ सूर्य नहीं है, बस सूर्य की राशि है, तो फल तो है लेकिन बहुत नहीं है। अब इसको अगर हम लोग कंफर्म करें, देखें, चेक करें, तो गुरु और शनि, ठीक है, ये आपके गुरु यहाँ पे भी हैं, ठीक है, बस एक ये सूर्य आ रहा है, तो यानी कि गुरु और शनि ये दो बहुत कारक ग्रह हैं आपके जॉब के लिए, ठीक है। अभी कारक ग्रह मतलब क्या हो गया, और ये भी देखिए मंगल की भी चौथी दृष्टि थी यहाँ पे, तो पहले बच्चे को प्रॉब्लम करते हैं, ठीक है। खैर, तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि सूर्य और गुरु का कारक हो जाएंगे आपके जॉब पे, इनका इफेक्ट पड़ेगा। तो गुरु क्या होते हैं, कंसल्टेंसी होते हैं, शनि क्या होते हैं, मेहनत होते हैं, ठीक है, मेहनत स्पेशली मेहनत होते हैं। फिर आपका सैन्य, सेना वोना ये सब होता है, रूल रेगुलेशन से चलने वाली चीज़ें होती है ना, वो सेना जो होती है रूल रेगुलेशन चलती है, पुलिस भी रूल रेगुलेशन से चलती है, उसमें मंगल का भी देखा जाता है, मंगल भी आपके ठीक है, ठीक है। तो इस केस में आपका इन्हीं दोनों क्षेत्र में से ही होगा, ठीक है, ये मिक्स होगा। अब ये तो हो गई जॉब की बात। यहाँ से देखा जाता है बिजनेस, तो हमने बताया लग्न से जिसकी ज़्यादा अच्छी बनेगी वही आप करते रहेंगे, वही ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए भी, ठीक है। ये गुरु की, गुरु की राशि है, ठीक है, और ये भी गुरु की ही राशि है, तो ज़्यादा अच्छा आपका बिजनेस का भाव बनेगा, ठीक है। अब गुरु से सूर्य की भी बनती है, ठीक है, तो ये भी है, और प्लस गुरु की दृष्टि भी है, तो ऐसे ऐसी कुंडली जो होती है वो क्या करती है, कुछ टाइम जॉब करेगी फिर बिजनेस करेगी, या ये दोनों कर सकते हैं। ये अच्छी कुंडली मानी जाएगी अर्न के हिसाब से कि आप पैसा कमा रहे हो कि नहीं, पर पैसा कमाने के जैसे कुशल हो कि नहीं, कुशल की बात कर रहे हैं, तो ये कुशल है, मेहनती हैं, ठीक है। अब देखिए राहु यहाँ बैठे हैं, यहाँ से देखा जाता है पैसा आने की चीज़, तो राहु के होने की वजह से क्या होता है, पैसा आने में वो झटके देते हैं, ठीक है, आएगा नहीं आएगा, फिर आएगा फिर नहीं आएगा, ऐसे करते हैं राहु, सडन चीज़ों के कारक होते हैं ना राहु, इस वजह से, ठीक है, ये स्पेशली चेक कर लीजिएगा। और मंत्री भी हैं ये शनि के। खैर, तो उसके बाद इस घर पे आ जाए हम लोग सेवेंथ हाउस में। सेवेंथ हाउस में छः नंबर कन्या राशि लिखी हुई है। अब इस पे क्या किसी की दृष्टि पड़ रही है ये भी देखना चाहिए, तो किसी की दृष्टि आ रही क्या, चेक कर लीजिए, नहीं आ रही।
राहु की दृष्टि आ रही, ठीक है। और तो वाइफ से हस्बैंड से मतभेद इस जगह से, ठीक है, वाइफ या हस्बैंड कह लीजिए, वहाँ से मतभेद आएगी आपको, आपके रिश्ते में थोड़ी प्रॉब्लम दिखेगी, ठीक है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। छठा नंबर कन्या राशि है बुध का, ठीक है, बुध यहाँ पे सुखी इसमें बैठे हुए, सुख से कनेक्शन बना दिया इन्होंने अपना, ठीक है। तो अच्छी बात है, अगर आप इसको निर्वहन कर लेंगे, बढ़िया से रहें तो कोई दिक्कत नहीं। राहु तोड़ने का काम कर देते हैं, कोई ना कोई भ्रांति फैला देंगे, थोड़ा सा रिश्ता ख़राब कर देंगे, ये सब चीज़ें होती है। इसीलिए जब राहु यहाँ आ जाते हैं तो रिश्ता तोड़ देते हैं, ठीक है। तो राहु की दृष्टि है, इसको आप समझ चुके हैं, अगर समझ गए मान लीजिए अभी इस समय, तो आगे भी आप ध्यान रखेंगे कि भाई कोई छोटी मोटी चीज़ हो तो उसको इशू नहीं बनाना है, ठीक है। ये आपका हो गया। यहाँ से डेली का व्यय भी देखते हैं, डेली खर्चे, तो ये डेली खर्चे भी करवाएंगे आपके, छोटे मोटे खर्चीले चीज़ें, आपको लगेगा कि या जो सैलरी है वो ऐसे खर्चे में ख़त्म हो जा रही है, ठीक है। ये राहु का वहाँ पे असर दिखा रहा है, ठीक है। इस घर की बात करें तो चंद्रमा क्या करते हैं, संक्रमण के कारक होते हैं। ऐसी कोई भी चीज़ जो संक्रमण से फैल सकती है, अगर ये लड़की की कुंडली होगी तो ये भी आपके वेजिना एरिया के लिए दर्शाती है, संक्रमण से बचना होता है। लड़की की कुंडली होती है तो पेट के नीचे का पूरा पार्ट जो होता है वहाँ से लेके आपको बचना रहता है, ठीक है, इंक्लूडिंग आपके पैर में भी, ठीक है, थोड़ा सा नीचे की ओर। तो यहाँ पे भी आप इसको ध्यान रखेंगे, ये गंभीर एरिया है तो ये मतलब जल्दी एक्टिव होते हैं, ये जल्दी एक्टिव कहने का मतलब कि दिख जाता है इनका एक्टिवेशन, ठीक है। और यहाँ गुरु की दृष्टि भी है। गैस तो आपको होगा, गैस से तो आप बिल्कुल फिजिकल एक्टिविटी बढ़ा लीजिए, गैस से आपको बचना है, ठीक है। अगर ये लड़की हैं, ठीक है, हम्म, देखिए अब क्या क्या असर पड़ा है। शनि की दृष्टि आ रही है, मंगल की दृष्टि आ रही है, गुरु की दृष्टि आ रही है, ठीक है, इसी जगह पे, इसके अलावा किसी की दृष्टि नहीं है, ठीक है। और चंद्रमा खुद है और ये शुक्र की राशि है। <clears throat> इस केस में क्या होता है, शुक्र की राशि है, चंद्रमा है, इनको शुगर से रिलेटेड प्रॉब्लम से भी बचना है, ब्लड से रिलेटेड प्रॉब्लम से तो बचना ही बचना है। दोनों ब्लड के कारक होते हैं, मंगल और शनि, दोनों ही यहाँ देख रहे हैं, ठीक है। गुरु आपको गैस वैस, लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम, इन्फेक्शन, चंद्रमा, इन सब चीज़ों से आपको बचना है, ठीक है। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखें, इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान रखें। देखिए बीमारी वाली चीज़ों में क्या है कि आप ध्यान रखेंगे तो वो चीज़ें आपसे बच ही जाएंगी, ठीक है। शनि की तीसरी दृष्टि खतरनाक होती है, ठीक है। तीसरी दृष्टि में ये बहुत हार्ड रू अपना असर दिखाते हैं, दसवीं दृष्टि में भी दिखाते हैं, लेकिन ये ठीक है। उसके बाद आएंगे यहाँ भाग्य पे, भाग्य पे आठ नंबर लिखा है जो मंगल की राशि है, ठीक है। भाग्य में मंगल और इन पे दृष्टि किसी का दो दो चार एक पाँच केतु की, और किसी का शुक्र का, बस इतना ही है ना। मंगल का भी, मंगल की राशि है, मंगल की दृष्टि है, शुक्र है, केतु है। ऐसे लोग ड्रीम करते बहुत, ठीक है। ड्रीम इन द सेंस कैसे स्वप्न, शुक्र हमेशा लग्जरियस लाइफ की उम्मीद करते हैं, ठीक है। शुक्र यहाँ पे देखिए दोनों की दृष्टि है, ठीक है। केतु क्या करते हैं, तड़प डालते हैं। तो आपने कुछ ऐसा सोच लिया जैसे कि हमको ये करना है, अब उसको ले-, लेके परेशान हो गया, यार ऐसा हो नहीं पा रहा है यार, इसको हमको करना है, ठीक है। ये चीज़ केतु करते हैं इस जगह पे, ठीक है। और astrology में इंटरेस्ट देते हैं केतु और गुरु इस जगह से, और शनि, लेकिन अभी आपके में केतु एक्टिव है यहाँ पे, तो astrology में इंटरेस्ट दिए हैं। मंगल और शुक्र की वजह से आप भाग्यशाली तो हैं, क्योंकि मंगल की दृष्टि है, मंगल ही का घर है, ठीक है। और थोड़ा अच्छा मान सकते हैं इसको कि आपको भाग्यशाली हैं, लेकिन आप हैप्पीनेस ओरिएंटेड हैं, खुशियों को बहुत ध्यान देते हैं, लग्जरियस लाइफ के पीछे भागेंगे आप, ठीक है, ठीक है। उसके बाद आ गए यहाँ पे, ये होता है आपके पापा का घर, कर्म का घर, ठीक है, यही जगह है। नौ नंबर लिखा है, आपके घर में सब धार्मिक है, अच्छी बात है, सब धार्मिक है आपके यहाँ। और यहाँ से अब देखें किसी और की दृष्टि है ना, सूर्य बुध की दृष्टि सेल्फ रिस्पेक्ट बढ़ा देता है ये, ठीक है। सूर्य जहाँ भी रहेगा, मम्मी में पापा में, सेल्फ रिस्पेक्ट बढ़ा देगा, थोड़ा इनको ईगो भी दे देगा, ठीक है। सेल्फ रिस्पेक्ट बढ़ाया, अब क्या कोई और देख रहा है, वह चेक कर लीजिए, नहीं देख रहा, नहीं देख रहा, ठीक है। तो इस केस में क्या हुआ, ठीक है, ये आपके पापा के बारे में हो गया और कर्म के बारे में हो गया कि ठीक है, कर्म, कर्म मतलब अस्थिर तो हो सकते हैं आप, एक ही बार में कई काम करने के लिए इधर उधर भागते रहेंगे, ठीक है। और सूर्य आपको थोड़ा सेल्फ रिस्पेक्ट बढ़ा देता है आपके पिता में, ठीक है। कर्म की बात करें तो वो भी ओवरऑल ये ठीक है। देखिए हम लोग अगर गुरु अच्छा हो, सूर्य अच्छा हो, सूर्य की यहाँ दृष्टि हो, ठीक है, सूर्य यहाँ हो, तो इस केस में हम इनको बोलते हैं गवर्नमेंट जॉब में जाने के लिए, ट्राई करने के लिए। तो आप गवर्नमेंट जॉब की ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। अगर टाइम पे आप अपनी कुंडली किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर को दिखाते हैं तो ये फ़ायदा होता है, वो आपको बताता है चांसेस हैं आपके, तो आप मन लगा के तैयारी करके कर सकते हो, ठीक है। नहीं होने के चांसेस में भी किया जाता है इसको। सूर्य को सही किया जाएगा, गुरु को सही किया जाएगा, कैसे सही किया जाएगा, डेली के कुछ काम होते हैं जिनको करने होते हैं रेमेडीज़ की तरह, और वो आपको उपाय देते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका। इलेवेंथ हाउस में राहु है, दस नंबर शनि की राशि है ये, ठीक है। और क्या किसी कोई देख रहा है इनको?
नहीं देख रहा हूँ, ठीक है, नहीं देख रहा, ओके। तो इस घर में हमने बताया ये सोशल कनेक्शन है आपका, समाज में आप कितने कनेक्ट रहेंगे। तो राहु क्या करता है, लीड करता है, ठीक है। चार लोग के साथ आप जब भी रहोगे लीड करोगे, ठीक है। <clears throat> शनि का इफेक्ट क्या है, शनि थोड़ा बुरा इफेक्ट डालेंगे, जैसे कि ना सोसाइटी में ये एक आपके लोग ये आपका ध्यान बना लेंगे कि मुंह पे बोलती है, मुंह पे बोलता है, जो भी चीज़ें होती हैं मुंह पे बोल देते हैं आप, ठीक है। सोसाइटी में अपनी बातों को अपने बातों पे अड़े रहने वाले होंगे, ठीक है। ये चीज़ इंडिकेट करेगी शनि यहाँ पे। और राहु क्या करते हैं, बोल्ड बना देते हैं, मतलब क्लियरली क्लियरली आप अपनी बातें रखोगे। इसीलिए इस केस में क्या होता है, आप लोगों को लीड भी कर लेते हो, भाई आप अपनी बातें क्लियर कर लेते हो भाई मेरा ये पक्ष है। जब क्लियर करके आप बोलोगे, बहुत लोग क्लियर नहीं बोल पाते तो उनको लगता है हाँ जो ये कह रहे हैं ना वही हम भी कहना चाह रहे हैं। तो इसीलिए ऐसे केस में लोग जो होते हैं लीड कर लेते हैं, ठीक है। पैसे की बात बताएं अगर इस जगह से, तो हमने बताया आपको रुक रुक के आएगा, रुक रुक के जाएगा, पैसे को लेके थोड़ा सा। हम्म इस घर से बोलते हैं विदेश सुख, विदेश, और उसके बाद से सेक्स, उसके बाद से हॉस्पिटल, ये सारी चीज़ें यहाँ से देख ली जाती है, ठीक है। गुरु एक बहुत पॉजिटिव ग्रह है, ठीक है। तो इस केस में क्या करेंगे, आपको लग्न का जो है कनेक्शन बना रहे हैं, अब विदेश जाने की चांस है, आपको घूम सकते हैं, ठीक है। निगेटिव इम्पैक्ट जो इस घर का होगा उसको नहीं देंगे ये, ठीक है। तो हो सकता है कि विदेश जाने के चांस भले हों और आप ना जाएं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। अपने घर का रहना सबसे बेहतरीन होता है, क्योंकि पहले के घरों में, पहले के टाइम में इसको बहुत घर गलत घर घर माना जाता था, ठीक है। इन सारे घरों को कोई अच्छा घर नहीं माना गया। और बाहर जब आप कहते थे ना देश निकाला दे देना, तो इसी घर से देखते थे। यहाँ राहु रिजल्ट दे देते हैं, तुरंत आपको बाहर जाने का मौका बना देंगे, आप जाओगे बाहर, ठीक है। ये घर ऐसा होता है। तो अच्छे घर तो इसका बुरा असर नहीं देना चाहते अच्छे ग्रह, ठीक है। ओवरऑल आपकी चार्ट बहुत अच्छी बता दी हमने, ठीक है। सब कुछ है इसमें भी, बढ़िया चीज़ है। जो आपका क्वेश्चन था, अगर पैसे से रिलेटेड हो, अगर बिजनेस से रिलेटेड हो तो वो भी हमने आपको समझा दिया। परिवार से रिलेटेड हो तो वो भी आपको समझा दिया। एकांकी ना रहें, घुले मिले अपने परिवार में, ठीक है। और किससे रिलेटेड थी आपकी, अगर शादी के बारे में था तो वो भी हमने बता दिया आपको, ठीक है, कि कैसे करना है आपको। राहु के इफेक्ट को बताया, इनका कनेक्शन बनाया है, बता दिया सुख भाव से, है ना। छोटी चीज़ों को इग्नोर करे, सुख को कर, सुख पे ध्यान दे, ठीक है। और कुछ जो भी मन में हो आप पूछिए और हमें बताइए। धन्यवाद। लोगों तक शेयर करिए, पहुंचाइए, अच्छा लगता है।